हर साल सभी को गनिश्चत्रती का बेस्बरी से दिजार रहता है आम हो या फिर खास सभी अपनी श्रद्दा के नुसार बप्पा की पूजा अर्चना करने में लग जाते हैं बप्पा के भगत उन्हें अपने घर में लाते हैं और पूरी श्रद्दा से उनकी पूजा करते हैं स्टार्स भी गनिश्चत्रती को खूब धुमदाम से मनाते हैं बिग बॉस सुत्रा की फेम और एक्ट्रेस अंकिता लोखंडे भी हर साल गनिश्चत्रती मनाते हैं और इस साल भी कुछ ऐसा ही हुआ ऐसे में इस बार भी वो बप्पा के मूर्ती लाने के लिए गई लेकिन वहाँ पर कुछ ऐसा हुआ कि उन्हें एक महिला से माफिय मांगनी पड़ी इस दोरान का वीडियो सोशल मीडिया पर बहुती तेजी से वारेल हो रहा है अंकिता लोखंडे शुकरवार को गनपदी पपा की मूर्ती लेने गई थी अंकिता को देखकर वहाँ पेपराजीज की भीड खटा हो गई एक तो पहले से ही वहाँ मूर्ती खरेदने वालों की लंबी चौड़ी भीड लगे वी थी उस पर अंकिता को देखकर पेपराजीज भी आ गई अब ये देखकर वहाँ पर मौझूद एक महिला पेपराजीज पर इतनी भड़क गई और जोर-जोर से चिलाने लगी बात को आगे बढ़ता देखकर अंकिता ने उस महिला को रोकते हुए उनसे माफी मांग ली इस दोरान अगर अंकिता की लूग की बात करें तो उन्होंने डाक रेट कलर की सलवार सूट पहने हुई थी आई आपको दिखाते हैं पूरा वीडियो अंकिता लोखंडे का ये वीडियो सोचल मीडिया पर तेजी से वायरेल हो रहा है वीडियो पर लोगों के मज़िदार कमेंट्स आ रही है इस पर कमेंट्स कर रहे यूजर ने लिखा कि गनपती आगमन के दोरान अंकिता की दिल से मांगी माफी एक ये दूसरे यूजर ने लिखा बड़ी बात है अंकिता ने माफी मांग ले लेकिन सुनकर अच्छा लगा एक ने मज़िदार अंदाज में लिखा सिंगो मांटी और ऐसे कई और कमेंट्स आए वीडियो पर जिनने लोगों ने देखकर खुब ठड़ा के लगाए